दो मिनट में। लेकिन आज चलिए बनाने वाले हैं Thuppa सूप वाली मैगी, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी स्पाइसी है। तो बहुत मज़ा आने वाला है इसको खाने के बाद। तो चलिए बनाने की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ जो हम सब्जियाँ कट करते हैं ना, तो जो वेस्टेड सब्जियाँ होती हैं, जैसे हम लॉन्ग साइज़ में कुछ सब्जियाँ कट करते हैं, कुछ शेप दी के सब्जियाँ कट करते हैं, तो उसकी जो कटी हुई वेस्टेड सब्जी बचती है तो उसको हम सूप बना लेते हैं। तो जो सब्जियाँ बची हुई थी सारी सब्जियों को मैंने इसमें डाल के बॉईल करने के लिए रख दिया है। लगभग 15 से 20 मिनट तक इसको बॉईल होने देंगे। यही मैंने एक साइड पानी गर्म करने के लिए और रखा हुआ था, जो कि अच्छे से गर्म हो गया है। तो यहाँ मैंने ये एक पैकेट मैगी ली हुई है और इसमें ऐड कर देंगे, साथ ही हल्का सा नमक भी ऐड कर देंगे। और अब इस मैगी को हल्का सा बॉईल कर लेंगे, मतलब ज़्यादा ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है, ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, बस इसको इतना बॉईल करें कि ये अलग हो जाए। तो ये देखिए सारी मैगी अच्छे से अलग हो गई है और ये हल्की बॉईल भी हो गई है। तो इस तरह से एक छन्ना लेंगे और इसमें अब निकाल लेते हैं, इसको अलग कर लेते हैं, इसका पानी छान लेंगे। और अब इसी के ऊपर से हल्का नॉर्मल पानी, मतलब ना ज़्यादा ठंडा हो ना ज़्यादा गर्म पानी, नॉर्मल पानी डाल के इसको अच्छे से एक साइड रख देते हैं। यहाँ ऑयल भी अच्छे से गर्म हो गया, इसको इस तरह से मैंने स्प्रेड कर दिया है चारों तरफ। और यहीं अब लगभग एक बड़ा चम्मच यहाँ बारीक कटी हुई लहसुन ऐड कर देंगे।
यहाँ मैंने कुछ टमाटर लिए हुए हैं और इसको भूनने के लिए रख देते हैं। तो इसको मतलब टमाटर को अच्छे से भून लेना है।
इसको टेस्ट करने आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
त्योहारों को खास बनाने के लिए अगर खाने में आप भी masroom या पनीर बनाने वाले हो तो ये वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा।
कुछ
तो आज मैंने बनाया है बटर mushroom masala या पनीर भी इसी तरह से बना सकते हैं। तो इतना टेस्टी है ना कि अच्छे अच्छे होटलों का स्वाद फीका पड़ जाए और साथ ही ना मैंने सादा ये पुलाव बनाया है। तो, तो इसको खाने के बाद पेट भरेगा मन नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत टेस्टी है। तो इसको बनाने के लिए मैंने ये बिल्कुल ताज़े ताज़े से masroom लिए हैं। ये देखिए अभी ही अनपैक कर रही हूँ इसको और ये बिल्कुल फ्रेश बिल्कुल सफ़ेद masroom है। क्या करना है, इसको दो तीन बार पानी में वॉश ज़रूर कर लीजिएगा अच्छे से। अब यहीं इसी बोल में मैंने बिल्कुल गर्म पानी लिया है और इसमें ऐड कर देंगे। masroom बनाने से पहले ना दो तीन बार एक तो अच्छे से वॉश कर लेना है और थोड़ी देर गर्म पानी में ज़रूर रखिएगा या इसको बॉयल कर लीजिएगा। कवर करके इसको तब तक रखते हैं जब तक कि पूरी आगे की प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाती है। लगभग 10 से 15 मिनट तो रखना ही है। यही मैंने ये प्याज, लहसुन, अदरक और कुछ मसाले साथ में रखे हैं। एक कढ़ाई लेते हैं और इसको गर्म करते हैं। तो पहले एक कढ़ाई में एक से डेढ़ चम्मच तेल गर्म करने के बाद ना ये खड़े मसाले ऐड करना है। लहसुन, अदरक और प्याज ऐड करना है। इसको तब तक पकाइएगा जब तक कि प्याज हल्की ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाती है। यहीं दो इस तरह से कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे, इसको मिक्स करते हैं। यहीं हल्का सा नमक ऐड कर देते हैं जिससे कि ये बहुत जल्दी पक जाता है। अब चेक कर लेते हैं और ये देखिए ये मसाले तो लगभग पक के रेडी हो गए हैं। यहाँ ये खड़े मसाले अलग कर देते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये खड़े मसाले पसंद नहीं आता क्योंकि बिल्कुल महीन नहीं पिस पाते हैं। ये देखिए टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं और प्याज भी पक के रेडी हो गई। अच्छी सी एक स्मेल आती है।
यहीं एक कढ़ाई लेते हैं। कढ़ाई में ना दो चम्मच जो भी आप कुकिंग ऑयल यूज़ करते हो उसको डाल के गर्म कर लेना है। यही ना ये ढेर सारा बटर ऐड करना है। इसको डाल के गर्म कर लेते हैं अच्छे से। अब यही थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे या आप खड़े मसाले या तेज पत्ता वगैरह भी ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से। यही ये पिसे हुए मसाले की ग्रेवी ऐड करना है। अब ना इसको मिक्स करते हैं और मिक्स करने के बाद इसमें कुछ मसाले ऐड करते हैं, जैसे धनिया पाउडर, साथ ही चुटकी भर हल्दी पाउडर, यही पनीर मसाला या Mushroom Masala ऐड कर दीजिए। और साथ ही यहाँ तीखी वाली लाल मिर्च अपने हिसाब से ऐड करिएगा और कलर के लिए काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करते हैं, फटाफट इसको मिक्स करते हैं। मसालों को धीमी धीमी आंच में और बहुत अच्छे से पकाना है। ये मसाले जितने अच्छे से पकते हैं ना, स्मेल बहुत अच्छी आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। मैं इसको फटाफट मिक्स करके और इसको कवर कर देती हूँ, लगभग दस मिनट पकने देते हैं। अब ना हम masroom चेक कर लेते हैं और ये देखिए masroom को भी लगभग 10 से 15 मिनट मैंने ऐसे रखा हुआ है। अब ना इसको निकाल लेते हैं और फटाफट इसको कट करते हैं। चलिए हम masroom को तीन से चार पार्ट में इसको डिवाइड कर लेते हैं। तो इस तरह से इसको कट करना है या आप इसको दो पार्ट में भी कट करके ऐड कर सकते हो। तो पहले तो masroom को कट करके रेडी कर लेते हैं। तो अगर आप masroom की जगह पनीर की भी सब्ज़ी बना रहे हो ना, तो उसको भी इसी तरह से कट कर लेना है। अब इनको थोड़ा सा टॉस करना है। तो यहाँ मैंने एक पैन लिया है। पैन में आधा या एक चम्मच तेल ऐड करना है, साथ ही इसमें बटर थोड़ा ज़्यादा ऐड करना है। क्या होता है, अगर तेल के साथ बटर ऐड करते हैं तो बटर जलता भी नहीं है और एक अच्छी सी स्मेल भी आती है। तो अब इसको मेल्ट कर लेना है और यहीं अब हम masroom को इसमें ऐड कर देते हैं। साथ ही इसमें कुछ मसाले भी ऐड करना है। तो यहाँ हम लाल मिर्च पाउडर, साथ ही थोड़ा सा धनिया, हल्दी पाउडर और भी आप चाहो तो जो मसाले ऐड कर सकते हो। इसमें हल्का सा गरम मसाला भी ऐड कर देना है। अब इसको मिक्स करना है और यही थोड़े से मैंने ये फ्रोजन वाले मटर ऐड कर दिए। अगर आपको पसंद है तो ऐड करो, आप इसे स्किप भी कर सकते हो। बस इसको हल्का सा हाई फ्लेम में टॉस करना है, जिससे कि masroom में और मटर में साथ ही मसालों में भी एक अच्छी सी स्मेल मिक्स हो जाती है। अब ये मसाले भी, मतलब ये ग्रेवी भी लगभग पक के रेडी हो गई है। तो अब हम इसमें ये जो हमने masroom को टॉस किया है इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही ना यहाँ घर के दूध की मलाई लेना है, लगभग दो बड़े चम्मच, या आप फ्रेश अमूल की मलाई या क्रीम भी ले सकते हो। तो इसको अच्छे से फेंट लेना है इस तरह से और अब इसमें ऐड कर देना है।
तो इसमें फ्रेश मलाई का भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है, एक क्रीमी टेक्सचर आता है। साथ ही थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, हम ग्रेवी में ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे। अभी तक आपने देखा होगा मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं ऐड किया। आप अपने हिसाब से ग्रेवी में मतलब ग्रेवी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही ना नमक स्वाद अनुसार ऐड करना है। अब इसको मिक्स करते हैं और मिक्स करने के बाद अब हम इसको कवर करके लगभग 10 मिनट तक धीमी धीमी आंच में पकने देंगे। जैसे मैंने आपको पहले बताया ना, जितना अच्छा मतलब जितनी देर तक मसाले पक जाएंगे उतनी अच्छी स्मेल और टेस्ट दोनों आएगा। ये देखिए यहाँ हमारी ये मशरूम की सब्ज़ी पक के रेडी हो गई है। बारीक कटी हुई लास्ट में हरी धनिया ऐड करना है और इसको कवर करके साइड से रख देंगे, जिससे लास्ट में देखेंगे बहुत अच्छा कलर आ जाता है। हम यहाँ फटाफट सादा पुलाव बना लेते हैं। तो यहाँ लेना है कोई भी पुलाव वाला चावल, जो भी आप यूज करते हैं, इसको एक से दो बार पानी में अच्छे से वॉश कर लेना है। ये देखिए अब यहाँ एक प्रेशर कुकर लेते हैं और प्रेशर कुकर में एक से दो चम्मच तक रिफाइंड ऑयल डाल के गर्म कर लेना है। जैसे ही गर्म हो जाता है ना, तो यहाँ थोड़ा सा जीरा, साथ ही लौंग, काली मिर्च और इसमें खड़े मसाले वगैरह ऐड कर देंगे। हल्का सा इसको पकाना है और यही जो हमने चावल धुल के रखा था ना, उसको इसमें ऐड कर देना है। गैस के फ्लेम को हाई करके आधा मिनट तक चावलों को अच्छे से भून लेना है। यही लगभग एक से डेढ़ गिलास तक इसमें पानी ऐड कर देंगे, इतना कि चावल अच्छे से पक भी जाए और साथ ही पुलाव जो है वो बिल्कुल ड्राई बने। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते हैं और कवर करके एक सीटी आने तक इसको पकने देते हैं। और अब ये देखिए चेक कर लेंगे और ये हमारे बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट से पुलाव, खिले खिले से पुलाव बन के रेडी हो गए हैं। अब मैं आपको सब्जी भी दिखाती हूँ और उसका देखिएगा कितना अच्छा कलर आया है। और ये देखिए तो यहाँ हमारी मशरूम की सब्जी भी बन के रेडी हो गई है और साथ ही पुलाव भी। तो हम चलते हैं इसको सर्व करने और आप भी इन त्योहारों में ज़रूर ट्राई करो और इन्जॉय।